Very good morning, good afternoon, good evening dear friends, how you guys doing? स्वागत है आप लोगों का एक और South Korea visa video में। तो ये लेटेस्ट अपडेट है आप लोगों के लिए। काफ़ी टाइम हो गया मैं वीडियो नहीं डाल पाया इसके ऊपर बिकॉज uh, uh, इतने कुछ खास मेजर चेंजेस नहीं थे, लेकिन अब की बार मुझे बहुत हैरानी हुई uh, जब मैंने इनसे हाल ही में बात की और इन्होंने मुझे रिक्वायरमेंट्स के बारे में बताया। तो there is a slight change and those changes are very positive अगर देखा जाए तो। गाइज हम बात करते हैं रिक्वायरमेंट्स की इस वीडियो के अंदर, जो लेटेस्ट रिक्वायरमेंट्स हैं फॉर South Korea Visa, ठीक है। Uh, सबसे पहले जो चीज़ है, आपको इनका uh, जो एप्लीकेशन है वो वीएफएस के थ्रू सबमिट करना पड़ता है। अब इन्होंने क्या किया है कि उसको नई साइट पर रीडायरेक्ट कर दिया, कोरियन वीज़ा सेंटर पे कर दिया है। अब बेसिकली एक्चुअली वो वीएफएस की ही साइट है देखा जाए, क्योंकि जो ऑफिसेज दिए हैं लोकल वो वीएफएस सेंटर्स ही जहाँ पे जाके आप अपनी एप्लीकेशन को डिपॉजिट करते हैं। तो जो लेटेस्ट रिक्वायरमेंट्स हैं उसके अंदर पहली चीज़ तो है कि आपको पासपोर्ट अपना लगाना है, उसकी वैलिडिटी जो है छः महीने की होनी चाहिए यहाँ पे, ठीक है। Recently taken two passport size photographs with white background, colored photograph with white background, 80% face coverage आपका होना चाहिए। फोटोज की स्पेसिफिकेशंस जो हैं आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो हैं वैसे नॉर्मल पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स है जो मांग रहे हैं। Apart from that, duly filled online visa application form by the applicant. तो ऑनलाइन कोई फॉर्म आपको भरना पड़ता है, उसका प्रिंट आउट आपको लेना पड़ता है और वो अपनी एप्लीकेशन और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ यहाँ पे लगाएंगे। प्लस आपको ऑक्यूपेशन प्रूफ देना पड़ता है या एम्प्लॉयमेंट प्रूफ देना पड़ता है। अब ये जो है चीज़, मैंने इनसे क्लैरिफिकेशन ली इसके बारे में कि ये जब एम्प्लॉयमेंट प्रूफ की बात करें, ऑक्यूपेशन प्रूफ की बात करें, यूजुअली वो क्या होता है, कंपनी का लेटर होता है, कंपनी के लेटर हेड पे कि आप इस कंपनी में इतने टाइम से काम कर रहे हैं, इस रोल पे काम कर रहे हैं, ये आपकी डेजिग्नेशन है, आ, बस इतना ही दिया होता है उसके अंदर, ठीक है। तो उसमें आपका टाइम फ्रेम दिया होता है कि कितने टाइम से आप कंपनी में रुके हुए काम करें, उस कंपनी का एड्रेस क्या है, टेलीफोन कॉन्टैक्ट डिटेल्स उस भी फॉर्मेट में होती हैं। अब क्या है कि कुछ केसेस में पहले क्या था कि एनओसी लेटर भी कंपनी से लेना पड़ सकता था, मतलब कि अगर आप छुट्टियों अगर के लिए आप साउथ कोरिया जा रहे हैं, वीज़ा अप्लाई करने से पहले आपको छुट्टियां अपनी कंपनी पोर्टल से अप्रूव करा के आपका सुपरवाइजर अप्रूव करता था, फिर वो एचआर अप्रूव करता था, फिर एक एनओसी लेटर आपको लगाना पड़ता था। लेकिन अभी हाल ही में मैं जब इनकी रिक्वायरमेंट्स पढ़ रहा था तो काफ़ी सिंप्लीफाइड है। इन्होंने सिर्फ आपसे एम्प्लॉयमेंट प्रूफ मांगा है कि आप वो लगा सकते हैं। जैसे मेरी इनसे बात हुई है वो अकॉर्डिंगली आपको बता रहा हूँ। प्लस इसके अलावा जो है आपको एक साल की सैलरी स्लिप्स लगानी पड़ती है। दैट इज़ क्वाइट वियर्ड कि एक साल की सैलरी स्लिप्स यार आप क्या करोगे, छः महीने की काफ़ी होती हैं, तीन महीने की काफ़ी होती हैं, चार महीने की काफ़ी होती हैं, लेकिन यहाँ पे एक साल की सैलरी स्लिप अगर आप जॉब करते हैं वो मैंडेटरी है आपके केस के अंदर, along with your employment proof, ठीक है। अब इसके अलावा आपको एज अ अगर आप सैलरी आपकी आती है या बिजनेस करते हैं तो आप लोगों के लिए क्या है कि आपको इनकम टैक्स का लास्ट दो साल का प्रूफ देना है, आईटीआर का दो साल का प्रूफ देना है। अगर आप स्ट्रांग बनाना चाहते हैं एप्लीकेशन को तीन साल का भी लगा सकते हैं, लेकिन दो साल का मांगा तो आप उतना ही दो। तो दो साल का आईटीआर आपको देना है। और एक चीज़ खास कि अगर आपने आईटीआर रिसेंटली इस साल का फाइल नहीं किया है, उससे पहले आपने प्लान किए जाने का या उससे पहले आपने आ, जो है आ, वीज़ा अप्लाई किया है और अभी आपका आईटीआर का पीरियड आगे है, फाइल करने की डेट जो है आगे है, टीडीएस अपडेट नहीं हुआ, कुछ भी रीजंस हो सकते हैं सो एंड सो, तो उससे पहले जो है आपको एक अंडरटेकिंग लेटर लिखना पड़ेगा। उसका फॉर्मेट मैं निकाल के रखूंगा, अगर मुझे मिल जाएगा तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। उस फॉर्मेट के अंदर, उस अंडरटेकिंग के अंदर बेसिकली ये होता है कि that you are yet to file your ITR for this and this year and I'll be filing on so and so period. Once uh, the uh, ITR um, applications are open, I'll do it accordingly. तो एक अंडरटेकिंग आपको देना पड़ता है अगर आपने इस साल का, यानी कि अगर आईटीआर अप्लाई नहीं किया है, लेकिन पिछले एक या दो साल का आईटीआर उस केस में फिर आप लगा देना, पिछले दो साल का लगा देना। वैसे दो साल का मांगा मतलब करंट ईयर का और लास्ट ईयर का, लेकिन अगर ऐसा है जहां पे आप अंडरटेकिंग देने लगे हैं, मैं आपको रिकमेंड ये करता हूं कि पिछले दो साल का भी लगा देना and plus along with this undertaking जो इस साल की, मतलब कि आपने अगर आईटीआर फाइल नहीं किया है, ठीक है। Then in the case of ownership please submit three year company income tax return. तो अगर आप कंपनी चला रहे हैं, ओनरशिप है कंपनी की किसी की, आप uh, मालिक हैं कंपनी के, उस केस में आपको तीन साल की आईटीआर लगानी जरूरी है, मैंडेटरी है आपके केस में। सैलरीड लोगों के केस में दो साल की ही मैंडेटरी है, लेकिन मैंने आपको क्या बताया कि तीन साल की आप भी लगाना अगर आपने करंट ईयर की आईटीआर फाइल नहीं की है, बस मैंने आपको ये कहा है अपनी तरफ से, ठीक है। एंड प्लस आपको रिसेंट बैंक स्टेटमेंट दोनों के केस के अंदर आप बिजनेस करते हैं या सैलरीड है, छः महीने की आपको स्टे, अपनी स्टेटमेंट लगानी है and that has to be क्या कहते हैं अटेस्टेड थ्रू द बैंक. छः महीने की स्टेटमेंट। uh, एक चीज़ का ध्यान रखना है, मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं जब पीछे, खासकर जब साउथ कोरिया का वीज़ा खुला है और रिजेक्शन रेट बढ़ गया था। हालांकि मैंने पहली वीडियो जो बनाई थी it was a very simple video जिसमें बेसिक डॉक्यूमेंट्स मैंने आपके साथ शेयर किए थे, लेकिन धीरे धीरे करते करते जो सक्सेस रेट था काफ़ी गिरता गया और रिजेक्शंस जो है बहुत सारे आने लग गए, जिसके ऊपर मैंने स्पेशली इन सभी टॉपिक्स पे एलैबोरेटली बात की है। तो पुरानी वीडियोस को रेफर कर सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है अपनी एप्लीकेशन को लेके। लेकिन आपको मैं ये बता दूं कि छः महीने की बैंक स्टेटमेंट लगेगी और कंसिस्टेंसी अपनी अकाउंट स्टेटमेंट में दिखाना। ये नहीं है कि आपने एक मतलब पाँच लाख, छः लाख, आठ लाख आपके बैंक अकाउंट में पड़े हुए हैं तो और इसके ऊपर आप एप्लीकेशन को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, पैसा ज़्यादा दिखाने के लिए पाँच लाख और एकदम से डाल दें, तो ऐसा बिल्कुल मत करना। <coughs> जो भी कंसिस्टेंसी है उसे मेंटेन करके रखना, और अगर ट्रांसफ़र करते भी हो तो इतना ह्यूज अमाउंट ना हो कि वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट डालें कि ये जो अकाउंट में पैसा इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इनके पास पैसा नहीं है और उनको वीज़ा लगवाना है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें का ध्यान रखना है कि जो बैंक स्टेटमेंट की जहां बात आती है, इसमें स्पेसिफिकली इन्होंने ये कहीं नहीं कहा है कि कितना अमाउंट की रिक्वायरमेंट है। मतलब जैसे थाई थाईलैंड का वीज़ा आप अप्लाई करते हैं, स्टिकर वीज़ा, उसमें सात सौ यूएस डॉलर मिनिमम अकाउंट जो है, सॉरी अमाउंट जो है आपको अपने अकाउंट में दिखाना पड़ता है। लेकिन इसके अंदर क्या है कि इसमें कोई भी ऐसा क्राइटेरिया सेट नहीं है कि आपको कितना प्रूफ ऑफ फंड्स दिखाना है। तो इसमें आप मान के चलें कि आप तीन से चार लाख या पाँच लाख दिखा सकते हैं तो ज़्यादा अच्छी बात है। लेकिन अगर आपके अकाउंट में पचास हज़ार पड़ा और सडनली आप ट्रांजैक्शन करते हैं साढ़े चार लाख की या पाँच लाख के ऊपर, तो वहाँ पर रिजेक्शन के चांसेस बन सकते हैं, क्योंकि वो बहुत क्लियरली चीज़ इंडिकेट करती है कि आप जो वीज़ा है अप्लाई करने लगे हैं वीज़ा के लिए आपने पैसा अकाउंट में डाला है। ठीक है, इसके अलावा अगर आप बिजनेस करते हैं तो कंपनी रजिस्ट्रेशन कॉपी जो है आपको लगानी पड़ती है, that is mandatory in your case. And then business profile details, GST number वगैरह जो भी आपके सर्टिफिकेट्स हैं, टैक्स सर्टिफिकेट्स हैं, वो आपको एमओपी खासकर ये सब जो प्रूफ है लगाने पड़ते हैं। अलॉन्ग विद दैट आपको एक हेल्थ कंडीशन फॉर्म भरना पड़ता है। application form भरते हैं, ऐसे एक अलग से हेल्थ कंडीशन फॉर्म है, उसका भी मैं लिंक कहीं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा कि कहाँ से डाउनलोड करना होता है और कहाँ से उसमें क्या क्या दिया होता है। तो बेसिक अपनी हेल्थ डिक्लेरेशन आपने खुद देनी है उस फॉर्म के थ्रू, नथिंग एल्स अगर देखा जाए। बाकी जो इसकी फ़ीस है that is thirty two hundred. V F S charge है, जो वी एफ एस इसकी फ़ीस लेगा वो तेरह सौ अस्सी रुपये इनका सर्विस चार्ज है ऊपर से। तो टोटल आप लगा लीजिए कि आपको ये पाँच हज़ार के आसपास पड़ सकता है। कोरियर सर्विस भी आप ले सकते हैं, मतलब साढ़े पाँच सौ रुपये की कोरियर सर्विस है ऊपर, अगर आपको अवेल करनी है वो भी ले सकते हैं। लेकिन अब इसमें अच्छी बात क्या है, अब जो एप्लीकेशन में देख रहा हूँ इसमें अच्छी बात क्या मुझे लगी है, वो ये लगी है कि इन्होंने फ़्लाइट रिजर्वेशंस को हटा दिया है, that is not in requirement, and plus hotel reservations को भी इन्होंने स्क्रैप कर दिया। मतलब इसके अंदर अगर आप अप्लाई करने लगे, बस यही डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको बताए हैं और जो मैंने उनसे कंफर्म किए हैं, क्योंकि मुझे काफ़ी डाउट हुआ और मैंने क्लैरिटी लेने के लिए इनसे बात भी की डायरेक्टली इनके ऑफिसर से, और उन्होंने मुझे बताया कि होटल और फ्लाइट रिजर्वेशंस की ज़रूरत नहीं है, बस जो डॉक्यूमेंट्स दिए हैं आपको यही सबमिट करने हैं। इस वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाएं for my motivation. And I see you once again, good bye and take care, see you.